दोस्तों कभी-कभी हमारी privacy के कारण कोई जो application होता है phone का वो हमें hide करना पड़ता है तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको एक application जो है या फिर demo के तोर पर एक application जो है आप देख रहे है चलिए आज कुछ नया सीखते हैं तो दुस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो और टेकनलोजी से रिलेटेड और भी वीडियो देखना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब का बटन है उसके बाद आपको देखने आपको लाइकिशन शेयर किजिए टो दूस्तों हमें से फ्लेट एक जया अथिवर श्टर से एपिली केesteam अगर मैं आपको दूद करने हैं तो मैं आपको यहां पर दिखाँगा कि प्लेश्टोर जो है यहां पर यहां पर में जो अप Hiider ए जो आप्लीकेश आपने इंस्टॉल किये हैं, इस सब की जो इंफोर्मेशन हैं यहां पे इनस्ट्लाइज कर रहा है, तो हम 100% होने देते हैं, तो यहां पर 100% होने के बाद इसका user interface इस प्रकार से आपको दीख जाएगा, तो आपको यहां पे प्लस पे क्लिक करकर अप्लिकेशन जो है, वह यह लिस्ट आई हुई हैं इस लिस्ट से यहां पर फोटो लाब एक सैंपल के तोर पर आपको दिखाना चाहूंगा जब मैं कोई एपलिकेशन यहाँ पर ले लेता हूं तो यह यहां पर इस application के अंदर ही तयार हो चुका है तो हमें जो main वाला application है इसको आपको uninstall करना है क्योंकि वो application जो है हमें बाहर नहीं रखना है आप uninstall नहीं करोगे तो भी चलेगा लेकिन अगर आपको privacy को ध्यान में रखकर करना है तो इस application को uninstall की जो है ताकि किसी को पता न चले कि यह इस प्रकर का application आपके फोन में जो है वो इंस्टोर है तो यहां पर app hider पर जाएंगे हम यहां पर कुछ setting जो है मैं आपको यहां पर दिखाने वाला हूँ तो setting पर मैं क्लिक कर रहा हूँ सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यह से आपको enable करना पड़ेगा एनेबल के लिए यहां पर password जो है यह software मांगता है आपको तयार करने के लिए बोलेगा तो मैं 1 से 6 तक यहां पर कर सकता हूँ या फिर fingerprint से भी मैं इसे खोल सकता हूँ ठीक है तो यह जो application है यह पूरी तरीके से hide हो जाएगा तो आपको यहां पर दिखने के लिए जहां पर apps आपको दिखते हैं तो वहां पर यह calculator के जैसा दिखेगा उसके बाद आप fingerprint जो है उसको आप disable कर सकते हो अगर आपको fingerprint से नहीं खोलना है उसके बाद recent activity जो है इससे भी आप इसे निकाल सकते हो यानि अगर कोई minimize application देखता है कि इसने कौन सा application देखा हुआ है तो यहां पर minimize जो होने पर भी application जो है वो आपको screen पर नहीं show होगा ठीक है तो इस प्रकार से इस application को आप use कर सकते हो तो यहां पर मैं दिखाऊंगा कि आपको यहां पर application नहीं दिखेगा तो यह सिर्प calculator के जैसा है दिखेगा किसी को पता नहीं चलेगा उसके बाद recent में आपको दिखाना पड़ेगा इसके लिए passcode दे सकते या फिर थंब आप लगा सकते हो ठीक है फिर सही जो एप हाइडर जो application है यह फिर से इनिस्लाइज करके जितने बेडिकेशन आपने यहां पर हाइड किये है वो सब आपको यहां पर जो है शो करने वाला है तो यहां पर प्रोसेस हो रही यह देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि जो application हमने हाइड किया हुआ था वह वैसा की वैसा ही है इसको कोई भी problem नहीं आने वाली है ठीक है इस प्रकार से ही जो application है आप यहां पर देख सकते हो तो इस application की मदद से आप जो है आपकी gallery हाइड कर सकते हो सब कुछ यहा time वहाँ पर आप अपना सवाल टाइप कर सकते हैं मैं आपके सवाल का 100% जवाब दूँगा तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार